अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा जब आप लोगों का फेसबुक अकाउंट सस्पेंड हो जाता है तो आप लोगों को थर्टी डेज़ दिए जाते हैं दोस्तों अकाउंट को रिकवर करने के लिए। दोस्तों जब थर्टी डेज़ गुजर जाते हैं दोस्तों तो आप लोग डिसएग्री विद डिसीजन के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप लोगों के पास कुछ ऐसा मैसेज आ जाता है, you disagree with decision. सही है दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को देख रहा होगा it usually take over a day to review your information, your, your account will be permanent disable. सही है दोस्तों, यानी आपका फेसबुक अकाउंट परमानेंट डिसेबल हो चुका है। अब आप लोगों ने दोस्तों अकाउंट को कैसे रिकवर करना है, सस्पेंडेड फेसबुक अकाउंट को कैसे रिकवर करना है, सब कुछ आज की वीडियो बताने वाला हूँ दोस्तों। वीडियो को आप लोगों ने स्टेप बाय स्टेप समझना है। उससे पहले दोस्तों अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्द सब्सक्राइब करें, साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को अकाउंट चेक कराऊंगा जो कि you disagree with decision यानी सस्पेंड हो चुका है और थर्टी डेज़ से ऊपर हो गए हैं। दोस्तों आप लोगों को याद रहे कि आप लोगों को थर्टी डेज़ दिए जाते हैं सस्पेंडेड फेसबुक अकाउंट रिकवर करने के लिए। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, you disagree with decision, ये अकाउंट रिकवर नहीं हो पाया और मैं मैंने कैसे अकाउंट को रिकवर किया दोस्तों आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को आप लोगों ने स्टेप बाय स्टेप समझना है दोस्तों और कोई स्टेप आप लोगों ने मिस नहीं करना दोस्तों। सही है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं you are old enough to be on a Facebook. सही है दोस्तों, your account will be a permanent disable. सही है दोस्तों, आप, आप लोगों के पास दोस्तों लास्ट ऑप्शन ये है कि आप लोगों ने वीडियो को लास्ट तक देखना है और जो स्टेप्स मैं समझा रहा हूँ उसी को आप लोगों ने फॉलो करना है दोस्तों। ये account will be disable in one day. सही है दोस्तों, तो परमानेंट डिसेबल अकाउंट होने से कैसे बचाना है दोस्तों अकाउंट को, सबसे पहले आप लोगों ने ब्राउज़र में जाना है दोस्तों और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों ने सर्च करना है your feedback about profile connection. सही है दोस्तों, give us a feedback about profile के ऊपर आप लोगों ने क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे दोस्तों आप लोगों ने अपना ईमेल एड्रेस एंटर करना है। सही है दोस्तों, तो यहाँ पे मैं जल्दी से ईमेल एड्रेस एंटर कर देता हूँ और यहाँ पे दोस्तों मैं लॉगिन को ऑप्शन को सेलेक्ट करता हूँ और नीचे आप लोगों ने आना है दोस्तों और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों ने आ, एक डिटेल यानी डिस्क्रिप्शन ऑफ द इशू लिखना है दोस्तों, जो प्रॉब्लम आप लोगों के पास आ रही है। सही है दोस्तों, आईडी लॉगिन करके आप लोगों ने ये फॉर्म फिल करना है। Sir my official Facebook account is suspended, sir I can not log in into my Facebook account, sir please solve my problem as soon as possible. सही है दोस्तों, ये सब कुछ आप लोगों ने लिख देना है। उसके बाद सेंड का ऑप्शन आप लोगों को देख रहे हैं, उसके ऊपर आप लोगों ने सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे होगी थोड़ी सी लोडिंग, थोड़ा सा आप लोगों ने वेट करना होगा। यहाँ पे आप लोगों की रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी दोस्तों। ये मेरी रिक्वेस्ट सबमिट हो चुकी है फेसबुक टीम को दोस्तों।
उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने क्या करना है, अपने मोबाइल में जीमेल अकाउंट को ओपन करना है और यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को हेल्पफुल ईमेल दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप लोगों ने जस्ट कॉपी पेस्ट करना है। और यहाँ पे अगेन आप लोगों ने एक और हेल्पफुल ईमेल यूज़ करना है जो कि हम ऑलरेडी काफ़ी वीडियो में यूज़ कर चुके हैं, disable at the rate support dot Facebook dot com. दोस्तों सब्जेक्ट में आप लोगों ने लिखना है permanent disable Facebook suspended account recovery appeal. सही है दोस्तों, ये लिख देना है। नीचे से आप लोगों ने अपील स्टार्ट कर देनी है। याद रहे यही अपील आपके फेसबुक अकाउंट को रिकवर करने में हेल्पफुल रहेगी। इसके अलावा कोई भी फेसबुक के लिंक्स काम नहीं करते। यहाँ पे आप लोगों ने लिख देना है hello Facebook review team, sir my sir Facebook link is not working, sir my Facebook account is suspended. Video को स्टेप बाय स्टेप आप लोगों ने समझना है, कोई स्टेप आप लोगों ने मिस नहीं करना। अगर आप कोई स्टेप मिस करेंगे तो आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। I submit my suspended Facebook account recovery appeal but I receive no reply from Facebook team. सही है दोस्तों, ये आप लोगों ने लिख देना है। उसके बाद आप लोगों ने और अपील मैं आप लोगों को दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। लास्ट में आप लोगों ने थैंक्स फेसबुक टीम अपना ईमेल और फुल नेम इंटर कर देना है दोस्तों। सही है दोस्तों, उसके बाद आप लोगों ने स्क्रीनशॉट सेलेक्ट करना है जो प्रॉब्लम आप लोगों के पास आ रही है दोस्तों। तो यहाँ पे मैं आ, दोस्तों स्क्रीनशॉट सेलेक्ट कर देता हूँ, यानी You Disagree With Decision का आप लोगों ने स्क्रीनशॉट सेलेक्ट करना है दोस्तों। तो यहाँ से पे मैं दोस्तों जल्दी से स्क्रीनशॉट सेलेक्ट कर देता हूँ आप लोगों के सामने। ये स्क्रीनशॉट मैंने सेलेक्ट कर दिया है दोस्तों। इसी तरह आप लोगों ने स्क्रीनशॉट को सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आप लोगों ने सिंपल सा इस मैसेज को फॉरवर्ड कर देना है फेसबुक टीम को। जैसे ही आप फॉरवर्ड करेंगे दोस्तों, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ये मैसेज फॉरवर्ड हो चुका है फेसबुक टीम को। अब आप लोगों ने दोस्तों वेट करना है, वेट करना है, वेट करना है 24 to 48 hour due to COVID nineteen Facebook team को दोस्तों कुछ दिन लगते हैं रिप्लाई देने में, तो आप लोगों ने दोस्तों वेट करना है। और अगर वो उसके बाद दोस्तों जो फेसबुक टीम की तरफ से कोई रिस्पांस आएगा उसके रिस्पांस में दोस्तों आप लोगों ने रियल आईडी कार्ड सबमिट कर देना है दोस्तों। फिर आप लोगों का अकाउंट बहुत ही आसानी के साथ रिकवर हो जाएगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब।